जी नमस्कार मित्रों, वैसे मुझे ये Motivation के वीडियो बनाना पसंद नहीं, लेकिन कंटिन्यूसली इस हफ्ते तीन अलग-अलग विद्यार्थियों ने मुझे मेल और मैसेज किए कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, पढ़ता हूँ तो बीच में नींद आ जाती है, दूसरे विचारों में चला जाता हूँ, कुछ काम नहीं हो रहा है। तो एक ही बार मैं ये वीडियो बनाता हूँ, फिर ऐसे जो जो मुझे अलग-अलग समय पे इंक्वायरी आएगी तो मैं उनको ये वीडियो की लिंक फॉरवर्ड कर दूँगा। That is my objective. अब देखिए, जो भी ये लोग ये बोलते हैं कि मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता है, तो UPSC ऐसी चीज़ है कि घोड़े को आप नदी तक ला सकते हैं पर पानी उसको खुद से पीना है। मतलब कि are you really having the intent to crack UPSC? क्या आपको दिल से ये आपकी इच्छा है कि मुझे UPSC करना है, या ऐसे ही मतलब कुछ नहीं है तो UPSC कर लेते हैं, या माँ बाप या किसी दोस्त ने कहा, या कोई मूवी देख लिया, या कोई रॉयल एंट्री का वीडियो देख लिया, इसे मुझे करना है। वो सब जो आप कर रहे हैं वो क्या है? आकांक्षा है, एस्पिरेशन। और दूसरा होता है इंटेंट, मतलब इरादा कि मुझे ये ही करना है, मेरा यही सपना है, मेरी यही तमन्ना है। जब तक आपके दिल में वो आग नहीं लगी होगी तो फिर पढ़ाई मतलब वो धक्का मार मार के घोड़े को कितना पानी पिलाओगे, ऐसी बात है। तो पहले तो वो चेक करो कि सच में दिल है कि नहीं, वरना कुछ और भी करो, और भी बहुत सारे तरीके हैं जीवन में मशहूर होने के, सफलता पाने के, पैसे कमाने के। अभी स्पेसिफिक मुद्दों पे आते हैं। सबसे पहली तो ये जो आपकी डेस्क है उसको इतना क्लटर्ड मत रखो, इतनी किताबें नहीं होनी चाहिए। जो आपको पढ़नी है वो एक दो किताब और नोटबुक ही होनी चाहिए, बाकी सब दूसरे शेल्फ में या कहीं और आप रख दो, क्योंकि अगर इतनी ज़्यादा किताबें होगी तो किसी एक पे आपका मन लगेगा ही नहीं, घड़ी घड़ी ये देख लेता हूँ वो देख लेता हूँ, उससे जो नेगेटिव एनर्जी पैदा होती है it will not help you focus. दूसरा, जब भी बैठते हो तो स्पेसिफिक टारगेट के साथ बैठना चाहिए कि मेरा महीने का, साल का, इस दिन का क्या प्लान है। एक एक्सेल फाइल बनाओ, प्रीलिम और mains के इतने विषय आते हैं और मैं ये किताब से इतना इतना मेरा डेली प्रोग्रेस रहेगा। और टेंजिबल टारगेट होने, टेंजिबल मतलब जिसको आप नाप सको कि भाई बराबर अभी ये अगस्त है तो दिसंबर तक मेरा टारगेट रहेगा कि ऑप्शनल सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाए और जीएस के मेजोरिटी पोर्शन कंप्लीट हो जाए, या फिर कि जीएस मेरा कंप्लीट नहीं हो रहा है तो कम से कम 2024 की फरवरी के एंड तक मैं कोशिश करूँ कि प्रीलिम वाला जीएस मेरा सब खत्म हो जाए, कुछ छोटे मोटे mains के टॉपिक रह जाएंगे जैसे internal security, world history, post independent India, तो मैं उसको बाद में देख लूँगा प्रीलिम के बाद। और फिर मार्च अप्रैल मई में मैं सिर्फ और सिर्फ Revision और ये सब अपनी मेहनत लगेगी। तो ऐसा एक स्पेसिफिक टारगेट लेके चलो, टारगेट लेके चलोगे तो अपने आप प्रेशर बनेगा, तो फिर ये दिन में सपने देखता हूँ और नींद आ जाती है, वो ख़त्म हो जाएगा। ये तो हुआ महीने और साल का टारगेट। फिर आपका डेली टारगेट क्या है? तो शुरुआती स्टेज वन में क्या करना चाहिए, Polity, इकोनॉमी, आईआर ये सब खत्म करने की कोशिश करो, क्योंकि न्यूज़पेपर में ज़्यादातर Current Affairs जो आते हैं इसके आसपास आते हैं, तो आप न्यूज़पेपर जल्दी से आसानी से समझ सको।
पैरेलली ऑप्शनल की भी तैयारी चालू होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपका टारगेट है कि मुझे दिसंबर तक ऑप्शनल ख़त्म करना है तो वो तो भाई पहले से अभी से रेस लगाना चालू करोगे तो निपटेगा। फिर स्टेज टू में जब ये शुरुआती Polity इकोनॉमी ख़त्म हो जाए तो ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, उसे भी आगे खींचो तो डिजास्टर मैनेजमेंट कंप्लीट करो, हिस्ट्री कल्चर कंप्लीट करो। उसमें फिर ये हो सकता है कि कितना आपको रोज़ का फ्री टाइम मिल रहा है, उस हिसाब से सपोज कि पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया और वर्ल्ड हिस्ट्री अभी नहीं हो रहा है तो शायद प्रीलिम के बाद देख लूँगा, ऐसी कुछ टारगेट रखो। या फिर कि बाद में सपोज फेब्रुआरी में या कहीं पर रोज़ आधा आधा घंटा मैं समय निकाल के इसको स्टोरी बुक की तरह इसको ख़त्म करने की कोशिश करूँ वगैरह। और स्टेज थ्री के अंदर ये साइंस, CSAT वगैरह इसका दमखम चालू होना चाहिए। और आपका CSAT कमज़ोर है तो थोड़ा और शुरू से उसकी दौड़ लगानी चालू करनी चाहिए। अगर आपका पैरेलल टारगेट है कि मुझे C D S, C A P F, S S C देना है तो भी थोड़ी जल्दी से CSAT वाली मैथ्स रीजनिंग वाली दौड़ लगानी चालू करनी चाहिए। तो फोकस नहीं है, कंसंट्रेशन नहीं है, एक एक्सेल फाइल बनाओ जिसके अंदर ये सब प्लान टेंजिबल टारगेट और तारीखों के साथ लिखा हो। दूसरी शर्त है कि फेथ यानी कि श्रद्धा होनी चाहिए। श्रद्धा अपने मटेरियल पे, बुक्स पे, अपने टीचर्स पे होनी चाहिए। अभी मैंने जैसे कि आपको बोला कि ऐसा ऐसा दिसंबर फरवरी मार्च में करो, तो या तो आपको श्रद्धा है तो आप करो, फिर ये मत करो कि अभी मैं और तीन चार टीचरों को पूछने जाऊँगा, अच्छा ये तो Mrunal तो ऐसा बोल रहा था, तो आप क्या बोल रहे हैं। फिर आपको जो सुनने में अच्छा लगे या आपकी आलस के हिसाब से जो एकदम मीठी मीठी बात हो कि मैं तो बिना पढ़े IAS बन गई थी, वो सुनने आप ढूंढते रहो तो भाई कड़वी दवाई है तो कड़वी दवाई पीनी पड़ेगी। तो वो श्रद्धा होनी चाहिए पढ़ाई के अंदर, किताबों के अंदर, टीचर्स के अंदर। वरना रैंडमली रोज़ कुछ नया मटेरियल ढूंढते रहोगे उसका कोई अंत नहीं है। जो भी कोचिंग क्लास आपने ज्वाइन किया, उन्होंने जो आपको मटेरियल बुक और टेस्ट दिए, तो उसमें भी श्रद्धा होनी चाहिए कि ये पढ़ूंगा और मैं पास होऊंगा। जब आप समझो कोई भी महानतम आप UPSC का टीचर ले लो, तो वो जब नहीं थे तब भी तो लोग IAS बनते थे ना, तो उस ज़माने में कोई और टीचर का मटेरियल देखते होंगे। तो सफलता इसमें नहीं कि मटेरियल कौन सा दे, सफलता इसमें तुमको श्रद्धा है कि श्रद्धा होगी तो रोज़ पढ़ाई करोगे, Revision करोगे, याद रहेगा, that is required. बाकी तो आप कट ऑफ जानते हैं कितने, फिफ्टी परसेंट से भी कम होते हैं prelims के। मतलब इसका मतलब कि जो भी किताब या मटेरियल आप देख रहे हैं उसमें से आधा तो आने वाला है नहीं, राइट। तो जो है उसमें श्रद्धा रखो, इसका पढ़ा उसका पढ़ा वो सब एक ही बात है in the long run and in the larger picture. फिर जो फेथ होनी चाहिए वो अपने गैजेट्स और सॉफ्टवेयर में होनी चाहिए कि मैं जो पढ़ाई कर रहा हूँ, ये जो मेरा लैपटॉप है, टैबलेट है, मोबाइल है, वो ही सही है। अब मुझे कुछ रोज़ उसका टेक गैजेट न्यूज़ देख के या ये टेक्निकल गुरुजी या कौन नया अभी फ़ोन आ रहा है ये वो देखने में टाइम वेस्ट नहीं करना है। कोई गैजेट आपको ज़्यादा प्रोडक्टिव बना नहीं सकता। अल्टीमेटली क्या है, उसमें से स्पीकर में से आवाज़ आनी है, स्क्रीन पे दिखना है और आपको पढ़ाई करनी। उसी तरह सॉफ्टवेयर जो भी यूज़ कर रहे हो, अभी कुछ लोग एवर नोट यूज़ करेंगे, कुछ लोग वन नोट यूज़ करेंगे, कुछ लोग तीसरे जात का कुछ आईपैड का सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे। तो जो भी सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर रहे हो उसमें भी श्रद्धा होनी। फिर ये नहीं कुछ बार एवर नोट में नोट बनाए, फिर उसको लगा नहीं वन नोट सॉफ्टवेयर अच्छा मैं उसमें बनाऊँ, तो इधर से इधर वो शिफ्ट करने में ही और उसका फाइल फॉर्मेट चेंज करने में ही उसकी जवानी ख़त्म हो जानी।
तो श्रद्धा रखो, जो भी आपका सॉफ्टवेयर है वो उत्तम ही है। अगर ऐप्स वेप्स की मुझे कुछ बात करनी होती है तो कॉमन सेंस की बात है भी, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक ये सबसे थोड़ी दूरी बना के रखो। फिर भी उसका एडिक्शन कम नहीं हो रहा है तो दो फ्री ऐप्स मैं आपको बताता हूँ। फ्री ऐप्स, एक है फॉरेस्ट। फॉरेस्ट ऐसा है, उसको आप ऐप इंस्टॉल करो और टाइमर लगा दो कि तीस मिनट तक मैं पढ़ूंगा, तो तीस मिनट तक ये जो इसका प्लांट है ये ग्रो करेगा। अगर आपने बीच में व्हाट्सएप खोल दिया तो ये मर जाएगा, मुरझा जाएगा। तो ऐसा वो आपको आपकी प्रोग्रेस दिखा देता, अपने आप थोड़ी अपनी आदत कम हो जाए। दूसरी ऐसी एक ऐप है वन सेक। उसमें ऐसा होता है कि जब भी आप व्हाट्सएप, ट्विटर, टेलीग्राम कुछ खोलो तो वो सीधा नहीं खोलेगा, वो समझो कि तीस सेकंड उसको लॉक करके रखेगा और आपको कहेगा तुम गहरी सांस लो, फिर कहेगा तुम गहरी सांस छोड़ो, फिर आपको पूछेगा कि do you still want to open WhatsApp, क्या सच में अभी भी आपको करना है। तो जब आप ये गहरी सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तो फिर आपको अंदाज़ा है भाई ऐसा तो कोई ज़िंदगी मौत का मेरे को पाँच सौ करोड़ की नौकरी का ऑफर लेटर तो आने वाला नहीं व्हाट्सएप में, तो मुझे इसको नहीं खोलना है, मैं वापस पढ़ाई पे लगता हूँ। So that is the objective of one sec app. इसको यूज़ करिए। अब इसमें भी फ्री और पेड वर्जन होते हैं, पेड वाले लेने की कोई ज़रूरत नहीं। फ्री में ऐसा होता है एक दो ऐप में ही वो आपको ऐसा लॉक करने देता है। तो अब खुद से निर्णय लो ना कि ऐसा कौन सा ऐप है जो मेरा सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहा है, उसी के अंदर इसको लगा दो, ख़त्म। तो without spending money also you can take benefit. पैसा हर चीज़ का कोई प्रोडक्टिव बनने के लिए मैं कोई ऑडियो नोट या कोई सॉफ्टवेयर खरीदूँ ऐसी कोई ज़रूरत है नहीं। दूसरा, जो भी पढ़ाई करते हैं तो मैं आजकल देखता हूँ लोग पढ़ाई करते हैं हेडफोन कान में लगा के, फिर कुछ गाना सुन रहे हैं, फिर थोड़ी देर में नहीं अब मेरा मतलब Motivation बढ़े इसलिए मैं कुछ और गाना सुन के फिर वापस पढ़ाई करता हूँ। तो वो गाना सुनने में, मोटिवेशनल वॉलपेपर सुनने में, मोटिवेशनल वीडियो देखने में, उसी में उनका टाइम चला जाता है। भाई real motivation comes from within. कोई अगर शराबी है उसको कहने से खराब शराब वो नहीं छोड़, उसके दिल में आना चाहिए कि भाई मैं जो ये शराब पी रहा हूँ तो मेरी फैमिली के लिए, घर वालों के लिए अच्छी बात नहीं, मेरी हेल्थ के लिए अच्छी बात नहीं और मुझे इसको छोड़ना है। बाकी कोई कितना उपदेश प्रवचन दे दे उससे हृदय परिवर्तन हो जाए, ऐसा मुझे तो मुश्किल लगता है। आगे, सोबत का भी बहुत असर होता है। A man is known by the company he keeps. तो जो गॉसिप करने वाली टाइम पास जनता है उनसे दूरी बनाए रखिए। ऑप्शनल सब्जेक्ट रहेगा कि रिमूव हो जाएगा, इस बार नया सिलेबस आएगा कि नहीं, कौन से ऑप्शनल में ज़्यादा मार्क आएंगे, इस बार तो ये टॉपर का ये ऑप्शनल था इसको इतना मार्क मिला, वो सब पंचायत की बात है भाई। आपके पास जो है आप जो कर रहे हैं उसमें लगे रहो। उसी तरह क्राई बेबी एंड रोतूराम, कि उनको पढ़ने की जगह रोतूराम, देखो इस बार तो बहुत टफ पेपर आया तो अब तो हमारा सिलेक्शन नहीं हो सकता। अब देखिए जो है वो है, आपने अगर ठाना है कि UPSC देना है तो देना है, फिर रोतूरामगिरी करोगे नहीं ये नहीं होगा हम तो फिर दूसरा एग्जाम एक्सप्लोर करते हैं ये वो। If you keep in company of negative people तो आपका भी दिमाग नेगेटिव हो जाएगा, तो फिर पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। Similar thing for this lovey dovey.
मेरी बात कड़वी लगेगी, मैं ये कोचिंग के धंधे में जितने सालों से हूँ, ऐसे जो भी लवी डवी टाइप एलिमेंट होते हैं, हार्डली कितने समझो हज़ारों विद्यार्थियों को मैंने देखा होगा ऑनलाइन में, ऑफलाइन में, मुश्किल से दो या तीन ऐसे मुझे नाम याद आते हैं कि दोनों जने सिलेक्ट हो जाएं, दोनों जने एक ही सर्विस में IAS IPS या कुछ सिलेक्ट हो जाए, दोनों का एक ही डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग हो, ऐसा तो बहुत मुश्किल से होता है। कुछ केस में ऐसा हो कि भाई एक IPS में गया, दूसरा आईआरएस में गया, एक IAS में गया, दूसरा आईआरएस में गया, और वो भी मतलब एक ज़िले में नौकरी हो, और वो तो सब आप सोचो कितने लेंदी उसकी आप प्रोबेबिलिटी और परम्यूटेशन और फिल्टर लगाओ तब जाके वो निकलता है। तो ज़्यादातर केस में तो जो हार्ट है वो ब्रेक होना है, और वो ब्रेक होना है हार्ट, उसके बाद तीन चार महीने तक उसका उसी में दिमाग डिप्रेशन में लगा रहे, तो आप इससे अपनी कोई मदद नहीं कर रहे। तो इन सबसे दूर रहिए, पढ़ाई लिखाई में ध्यान दीजिए। अपने से जो ज़्यादा मेहनती, पढ़ाकू, होशियार है, उनकी सोबत में रहो। That is the best thing you can do, तभी आपका कल्याण हो सकता है। क्योंकि उनसे थोड़ा भी सीख के या उनके कंपटीशन में खुद को देख के आप में फाइव टू टेन परसेंट तो सीरियसनेस अपने आप बढ़ जानी। जब आप ऑनलाइन कुछ कोर्स देख रहे हैं, जब भी पॉसिबल हो लाइव लेक्चर देखो, रिकॉर्डेड मत देखो। क्योंकि रिकॉर्डेड में क्या होता है, आप उसको स्किप कर सकते हैं, आप फास्ट फॉरवर्ड में देख सकते हैं। खासकर CSAT, मैथ्स, रीजनिंग आप देख रहे हैं, अब आपको मज़ा नहीं आ रहा है, बोर्डम आ रहा है, तो आप जल्दी जल्दी ऐसा ऊपर ऊपर से मैं देख लूँगा, तो it is not helping you develop the understanding. तो इसलिए लाइव है तो लाइव में आप जानते हैं, लाइव क्लास को आप फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर सकते, तो जो चल रहा है उस गति में चल रहा है, तो खासकर मैथ रीजनिंग वगैरह उसी तरह करना चाहिए। जो भी आप कोर्स ज्वाइन करते हैं, मान लीजिए उसमें बीच बीच में एम्बेड किया हो कि ये, ये टेस्ट होने वाली है, तो वो टेस्ट को देते रहो, उसमें भी श्रद्धा होनी चाहिए। बैकलॉग, वरना कुछ लोग क्या करते हैं, कोचिंग इसका ज्वाइन किया, फिर उसके दोस्त कहें नहीं वो जो दूसरी कोचिंग संस्था है उसका मॉक टेस्ट बढ़िया है, तो ये टेस्ट इसका नहीं वो उसका देगा। अब उसका टेस्ट अलग समझो कि वो फ्रीडम फाइटर का चल रहा है और इधर ये भाई साहब पढ़ रहे हैं एंशियंट इंडिया, तो ना वो ढंग से लेक्चर का देख रहा है ना ढंग से उधर वो टेस्ट दे रहा है। तो जो सिंक्रोनाइजेशन में एक जगह चलता है उसी को आप करो। श्रद्धा, फेथ is required कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही है, मतलब मुझे जो भी ये बुक्स या टेस्ट दिए जा रहे हैं ठीक है। कुछ लोग की ये शिकायत रहती है कि मैं ये जो वीडियो वगैरह देखता हूँ या जो भी पढ़ने बैठता हूँ तो कुछ समय बाद मुझको नींद आ जाती है। उसका बहुत सिंपल सोल्यूशन है कि जब भी पढ़ रहे हो तो नोट पेन लेके बैठो और कुछ ना कुछ लिखते रहो कि जो बोल रहा है तो उसमें मैं हेडिंग लिख दूँ, जो टीचर बोल रहा है मैं कुछ कीवर्ड्स लिख दूँ। भले वो आपको नोट दे रहा हो, भले वो आपको किताब दे, पर आपको नींद आ रही है बीच बीच में, तो नींद से कैसे लड़ोगे भाई? अपना बॉडी का कुछ मूवमेंट होना चाहिए, तो हाथ से कुछ लिखते रहो, दिमाग अलर्ट रहेगा। खुद की बॉडी क्लॉक की भी समझ होनी चाहिए कि मैं कितने बजे उठ सकता हूँ, कितने बजे सो सकता हूँ, मैं किस टाइम पे खाता हूँ, खाने के बाद मुझे कितनी नींद आती है वगैरह। अब जैसे कि मुझे खाने के बाद नींद आती है, ऐसी आपको तकलीफ है, तो फिर आपको ऐसी कोई पढ़ाई करनी चाहिए कि नींद अपने आप चली जाए, कि उस वक्त खाने के बाद CSAT या मैथ्स करो तो अपने आप कुछ गिनना पड़ेगा आपको, राइट? तो हाथ चलता रहेगा, दिमाग चलता है तो नींद नहीं आए, या फिर तो सो ही जाओ और फिर ऐसा अपना बॉडी क्लॉक बनाओ कि मैं रात को फिर देरी तक जागते रहूँगा। हालांकि रात को बहुत देरी से जागना है, उसके अपने बॉडी के न्यू प्रॉब्लम्स हो, so I do not recommend that. पर ये तो एक बात है, कोई टॉपर आपको कुछ और बोल दे कि मैं तो बारह घंटे सोलह घंटे पढ़ता था, उसकी बॉडी रिदम क्या है, वो स्कूल के ज़माने से कॉलेज के ज़माने से वो किस टपर-, प्रकार का वो चलता है, आपकी क्या सिचुएशन है, वो तो अलग-अलग है ना, तो अपने हिसाब से वो देखिए। पर सीरियसली तैयारी तो होनी चाहिए जितने मैक्सिमम घंटे आप इन्वेस्ट कर सको। मित्रों, ये जो Unacademy का अनस्टॉपेबल चैनल है उसमें आपकी ये सब पढ़ाई के लिए फुल लेंथ में, मतलब पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट किया जाए तो history, geography, Polity, current, CSAT, ये सब विषयों की फ्री सीरीज अभी चल रही है। शाम को साढ़े चार बजे, छः बजे और आठ बजे क्लास होती है, तो उसका भी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से फ़ायदा उठा सकते हैं। सब ये लिस्ट, वो प्ले लिस्ट वाले बटन पे आप जाना। और बाकी अभी पंद्रह अगस्त आ रही है, आज़ादी का महापर्व है, तो इस मौके पर Unacademy की तरफ से फ्रीडम फेस्टिवल ऑफर की up to fifty percent off on Unacademy subscriptions. Unacademy क्या एक जात का नेटफ्लिक्स है कि आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो history, geography, Polity, economy, environment, CSAT सभी के जो टॉप एजुकेटर्स के Live Classes अनलॉक हो जाते हैं, नोट्स मिलते हैं, प्रीलिम और mains की टेस्ट सीरीज मिलती है, mains test series is with evaluation, checking करके आपको वापस दिया जाता है। CSAT का भी उसके अंदर ही एम्बेड है, वो भी नए ट्रेंड के साथ। उसमें और भी आप एड ऑन लेने हो तो आइकॉनिक एड ऑन होता है मेंटरशिप और प्रिंटेड नोट्स के लिए, और आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट भी साथ में लेना है तो उसको वो बोलते हैं कॉम्बो। और ये क्योंकि अप टू फिफ्टी परसेंट ऑफ बोल के ये सब में मतलब प्लस सब्सक्रिप्शन लो एक साल का तो अराउंड थर्टी नाइन के आसपास कुछ होता है कॉम्बो, मतलब ऑप्शनल के साथ लो अराउंड फोर्टी एट। तो वो सब चीज़ों के भी आप ये, आ-, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। इकोनॉमी की भी मेरे क्लास शुरू हो रहे हैं फिफ्थ सितंबर से, टीचर्स डे से, प्रीलिम और mains की दे दनादन उसमें पढ़ाई होगी। और ऐसा नहीं कि सिर्फ इकोनॉमी, Unacademy पे सारे सभी सब्जेक्ट के अच्छे अच्छे जो टीचर है सबका आप एक साथ फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी फ्रीडम फेस्टिवल ऑफर में उसका आप लाभ लीजिए। That's it, let's crack it, best wishes.